गुड़ी बाणिंग फ्रेंग्स, विलकम बेक टू माई चैनल, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी अपनी चैनल वीवास लाइफ में होप करती हूँ, सब लोग स्वस्त हूंगे, मस्त हूंगे, अपने अपने कामों में ब्यस्त होंगे, हम भी ब्यस्त है, प्य प्लीज आप लोग अगर मेरा वीडियो देखते हैं, तो पूरा देखिये, मेरे को वाच टाइम भी चाहिए, सब्सक्राइबर के साथ, तो अभी मेरे हो जाएंगे 100 बाकी हैं, लेकिन वाच टाइम बहुत ज्यादा अभी हमको चाहिए, तो प्लीज आप लोग वीडियो को प क Courtney करिए और लाइक ऐग्साइग जरूर करिए तो यार आप लोगों को क्या जाता है regular में आप लोगों का एक सस्क्राइब और हम लोगों के चैरे पर इतना बड़ा फूसी देता है क्या कहा से तो आप लोगों को खुशी देने में क्या जा रहा है प्लीज कर दीजिए तो बस यही कहना था आप लोगों से की एक कम स्कम 5-6 मिनट तो देखा करिए आदा तो देखा करिए उतना तो देख लिया करिए तो बस यह कहना था और बाकी तो आप लोग खुदी एकदम समझदार हैं तो बस अब चलिए जदा बात नहीं करेंगे क्योंकि भूख बहुत तेजी से लगा है और अब चलें लसुन प्य और इसमें फिर डालेंगे जीरा थोड़ा सा बस एक चमच ज्यादा नहीं और उसके बाद इसमें लेंगे थोड़ा सा गर्म मसाला गर्म मसाला हम पीस के रखे हैं लेकिन एक दम महीन नहीं पीसे हैं थोड़ा दरदरा पीसे हैं और उसके बाद इसी को एक चमच ले लिये ह हैं और यह हैं इधर कीरा काट रहें खा रहें और मेरे खा रहें खाओ कार लें तो खाहने लेकिन नहीं अभी कटा है तो खाओ जब्रजस्ती तो हम खा रहें और यह है ग्रम मसाला का बाद लहसुन है उसके बाद एक ठोप आज है इसमें इतना का बना लेंगे हम पेष्ट उसके बाद फिर मिलते हैं तो ये ये मेरे मसाले का भी मसाले में मीर्चा बाकी था मेरे तो अभी पेष्ट नहीं बनाए है अभी मीर्चा इन से बात करने बना हमाथा तो भूल ही जाते हैं कि क्या करना बात करने में ध्यान रहता है फिर इदर और ये चना मूंग और ये खीरा सब काट के नास्ता कर रहे हैं वो मेरे को भी दे रहे हैं नहीं खाते रहो करते रहो तो ये खा भी रहे हैं खाते जा रहे हैं और काम करते जा रहे हैं दोनों साथ में हो रहा है मेरा दो ये लोग हैं ज्यादा लोग रहते हैं तब पूरा चीज टाइम से होता है दो लोग हैं तो कुछ टाइम का पता ही नहीं चलता है जो भी मर्जी जब भी मर्जी नास्ता करो और दिन बर बनाते खाते लगे रहो कुछ भी बना लो एकदम या तो मौर्निंग वाले क्या आज बनाने जा रहा हैं तो हम आज बनाने बनाना रहा हैं तो हम आज बनाने का आप डेज स्व शर करनी ना सब अ हम आज बनाने जा रहे हैं फीस करी मचली तो ले आये थे तो फ्राई करके और अब लोग खा गए थे और थोड़ा सा बचा दिये थे जितना हम लोग को अच्छा लगता है फ्राई किया हुआ ना उतना अच्छा मतलब ग्रेवी में का नहीं लगता ग्रेवी में का ज्यादा यह हम नमक डाल रहे हैं, आप लोग सोच रहे होंगे कटोरी में से क्या डाल रही है तो फोरण में डाल दिये थे जीरा मिरचा शुके बाद नमक डाल दिये हैं और प्याज मेरा हो चुका है, अब इसमें मसाला के भूनेंगे तो मेरे बच्चों को भी ग्रेवी में का जादा नहीं पसंद है वो लोग भी फ्राइ किया हुआ ही मचली खाते हैं तो अभी हम लोग मचली ज़्यादा खा रहे हैं चिकन कम क्योंकि गर्मी है तो मचली ठीक है चिकन थोड़ा नुकसान गरेगा तो इसलिए तो मचली वही है, फ्राई करके और तो खा गए है, आधा से ज्यादा तो खा गए है, तोड़ा सा बचा है, तो हम ग्रेवी भी बना देते हैं, उसी से चावल रोटी खा लेंगे, वरना पूरा तला हुआ ही खाते हैं, तो चावल रोटी के लिए फिर से हमको बनाना पड़ता कुछ सबजी, तो हम बोले नहीं इतना का आप ग्रेवी बना देते हैं, तो अभी मसाला डाल के हल्दी डाल दियां, इसको भून लेंगे, तेल छोडने तक, और इसमें थोड़ा सा डाल रहे हैं हम, कास्मेरी लाल मिर्च, अभी ये किचन में से हट गए हैं, उधर गए हैं और ये देखे, आज फिर से मेरे साथ हुआ ही हुआ है, जो पहले हुआ था, प्ले बटन अन करना ही भूल गए, मेरा तो दिम्मा खराब हो जा रहा है, सच में बता रहे हैं, गर्मी का असर हो रहा है लग रहा है मेरे दिमाग पे, अभी से, तो बस मसाला हो गया था, उसमे और बाकी हम लोग फ्राई करके खा गए, तो अब ये मेरा पानी डल चुका है, जितना हमको डालना था, पानी मतलब डाल चुके है, अब ये खौलेगा, उसमें डालेंगे फिर मचली, तो ये देखिए, मेरा ग्रेवी खौल रहा है, अब इसमें मचली डाल दिए, अब इस मेरा मचली भी हो गया, और हम चावल बना लिए, रोटी भी बना लिए हैं, और ये अब चल रहे हैं, अम लोग खाना खाने, तो देखिए, हम चावल निकाल ले रहे हैं, उसके बाद ये बना है मेरा ग्रेवी मस्त एक दम, मेरा जब भी मन करता है, कभी लिटी खाने का, अब ये बहुत टेस्टी लगेगा, कम पानी डालके बस उबालके तुरांत उतार दीजिए, उसका टेस्ट नहीं आता, जीतना मस्त टेस्ट आता है, थोड़ा सा पानी ज़्यादा डाली है, और उसको बात पकाते पकाते उसको कम करिए, तो ग्रेवी में भी एकदम पके मचली में अच्छे से पूरा अंदर तक फ्लिवर बसाले का चला जाता है, तो बहुत ही टेस्टी लगता है, तो ये देखिए, मेरा मचली बन गे तयार, अब आपने लोग चल रहे हैं खाने, तो ये रही मेरी आज की थाली, आज की थाली में है मचली, रोटी, चावल सलाद, तो अगर आप लोगों को मेरा आज का ये ब्लोग और ये थाली अगर पसंद आए, तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर कर दें, जो नए है मेरे वीडियो पर प्लीज सब्सक्राइब करके आभी मेरे परिवेर में सामिल हो जाएं, मिलते हैं, नए ब्लोग में नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाई बाई